नमस्ते और एस्ट्रो मुद्रा चैनल में आपका स्वागत है इस नए वीडियो में आज हम बात करेंगे मिथुन राशी के बारे में और आपको देंगे 13 मई 2023 के लिए राशिफल की पूरी जानकारी शुरू करने से पहले आज का सुविचार जीवन का रहसे यहां नहीं है कि हम क्या करना चाते हैं बलकि इसमें सफल होने के लिए हम कितना समर्पन ला सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्यार और शादी के बारे में बात करते हैं। मिथुन राशी के सिंगल लोगों के लिए आज का दिन आपके लिए रुमैंटिक अवसर लेकर आने वाला है। आपको कोई खास व्यक्ति मिल सकता है, जिसके साथ आपकी वेवलिंद और इंट्रेस्ट मैच करेंगे। आप अपने आकर्शन और कम्यूनिकेशन स्किल्स का इस्तमाल करके उन्हें अपनी तरफ आकर्शित कर सकते हैं। मौजूदा जोडों के लिए आज आपके रिष्टे में समवाद और समझ का महत्वपूर्ण समय है। आप अपने पार्टनर के साथ खुली चर्चा करें और उनके दिल की बाते समझें। आपसी सम्मान और समान भूती आपके रिष्टे को और मजबूती दे सकते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं करियर और ग्रोठ की। मिथुन राशी के लिए आज का दिन करियर और ग्रोथ के लिए प्रॉमिसिंग है। आपको नए अवसर और प्रोजेक्ट मिल सकते हैं, जो आपके प्रोफेशनल ग्राफ को बढ़ा सकते हैं। आपकी वर्सिटाइल नेचर और क्विक थिंकिंग स्किल्स आपको काम में फ्लेक्सिबिलिटी और अडाप्टिबिलिटी दिखाने में मदद करेंगे। लेकिन ध्यान रखे के अपने लक्षियों को प्राथमिकता दे और अपने काम में निरंतरता और समर्पन दिखाएं। नेटवर्किंग और प्रोफेशनल रिलेशन्शिप आपके करियर में ग्रोथ के लिए ज़रूरी हो सकते हैं। आईए अब बात करते हैं आपकी आर्थिक स्थिती की। आज के दिन मिथुन राशी के लिए फाइनांशल फ्रंट पर समय अच्छा दिखा रहा है। आपको मॉनेटरी लाब और फाइनांशल स्टेबिलिटी का मौका मिल सकता है। आपके प्रयास और निवेश आपको अच्छे रिटर्न देने के लिए तयार होंगे। लेकिन ध्यान रखे कि आप अपने खर्चों को कंट्रोल में रखे और आवेगी खर्च से बचे। अपने फाइनांशल प्लानिंग को आप्टिमाइज करें और सेविंग्स को फोकस में रखें। अगर आपको कोई पेंडिंग फाइनांशल मैटर्स हैं, तो आज का दिन उन्हें रिजॉल्फ करने के लिए उप्युक्त है। आखिर में हम बात करते हैं आपकी सेहत और स्वास्थ की। स्वास्थ की बात करें तो आज के दिन मिधुन राशी के लिए स्वास्थ में अटेंशन और सेल्फ केर का समय है। आपको अपना शारिरिक और मानसिक स्वास्थ पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए। नियमित व्यायाम, पॉष्टिक आहार और परियाप्त आराम आपके एनरजी लेविल को बूस्ट करेंगे आपको अपने स्ट्रेस लेविल को कम करने के लिए रिलेक्सेशन तक्नीक और माइन्दफुलनेस का इस्तमाल करना चाहिए अपने जेनरल वेलफेर पर भी ध्यान देना न भूले और अपने प्रियजनों के साथ सपोर्ट सिस्टम बनाए तो ये थी मिथुन राशी के लिए 13 मई 2023 के राशिफल की जानकारी अगर आपको ये विडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करे और हमारे एस्टो मुद्रा चैनल को सब्सक्राइब करे ताकि आप रोजाना राशिफल के इंसाइट्स पा सके धन्यवाद और मिलते हैं अगली बार एक नए विडियो में नमस्ते